नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Best Farmer 20 YouTube channel पर। दोस्तों मैं हूं रविंद्र सिंह, आप देख रहे हैं Best Farmer 20 YouTube channel. अगर दोस्तों इस चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में दिए गए बेल आइकन को दबा के ऑल के निशान पर क्लिक करें, जब भी हम वीडियो डालें आप देख पाएंगे सबसे पहले। तो दोस्तों आज की is video में बात करने वाले हैं कि अपनी desi murgi का फार्म कर रखा है या घर पे आप मुर्गी पालन कर रखे हैं तो उनको गर्मी से कैसे बचाएं। दोस्तों इस टाइम अभी गर्मी बहुत ज़्यादा है तो अपनी मुर्गियाँ काफ़ी बीमार भी होती है। मेरे पास कॉल आते हैं और कमेंट भी करते हैं कि मुर्गियों की ये बीमारी हो गई, ये भी हो गई। तो उनके लक्षण देखते हैं तो वो लगता है कि गर्मी की वजह से उनमें ये बीमारियाँ आती है। तो बीमारियाँ तो ज़्यादातर ऐसी नहीं होती है, लेकिन गर्मी की वजह से उनमें जो डाइजेशन का दिक्कत हो जाता है और गर्मी इतनी है कि जिससे गर्म हवा लग जाती है या उनमें जो हुमस होती है उनमें फार्म में, उसकी वजह से मुर्गियाँ परेशान हो जाती है और खाना पीना बंद कर देती है और उनकी मोर्टेलिटी हो जाती है। ठीक है, तो अक्सर आपको सबको पता ही है कि गर्मी के टाइम में मुर्गियाँ खाना पीना बंद कर देती है, बहुत ही कम कर देती है। जैसे कि सुबह अगर आप दाना देते हो तो खा लेती है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर उसके ग्यारह बारह बजे के बाद से लेके शाम को पाँच बजे तक मुर्गियाँ कोई खाती भी नहीं है और गर्मी से परेशान होती रहती है, तो दाना पीना खाना बंद कर देती है। ठीक है, तो उससे आज बचने के लिए वीडियो में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि मुर्गियों की जो फार्म है तो उनको कैसे बनाना है, किस तरीके से उनको सेट करके रखना है गर्मी में, तो मुर्गियों को गर्मी ना लगे। और दोस्तों वीडियो के अंत में अपन बात करने वाले हैं कि मुर्गियों को घर पे देसी तरीके से कैसे उनका ऐसा ट्रीट करेंगे जिससे अपनी मुर्गियां बीमार ना हो, उनको पानी में क्या देना है और कैसे अपन को उनको देख रेख करनी है। तो आपको ऐसा वीडियो आज तक कभी भी ऐसा नहीं देखने को मिला होगा, तो आज ऐसा ही अपने वीडियो लेके आए हैं, तो आप वीडियो में अंत तक बने रहिए बिना स्किप किए। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गंवाए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो में बात करते हैं कि हम सबसे पहले बात करेंगे कि फार्म को कैसे बनाना है और किस तरीके से उनको अपन गर्मी में सेट करके रखना है कि अपनी मुर्गियों को गर्म हवा ना लगे और गर्मी ना लगे। ठीक है, और इसके बाद में बात करेंगे कि अपनी मुर्गियों की घर पर पानी में ऐसा क्या मिला के उनको पिलाना होता है, तो वो देसी तरीके से आपको करना होगा, तो अपनी मुर्गियों को ऐसे गर्मी नहीं लगेगी। तो सबसे पहले बात कर रहे हैं कि शेड को कैसे करना। जैसे कि दोस्तों आप अगर मुर्गी फार्म बड़ा कर रखे हैं या घर पे आप कम क्वांटिटी में मुर्गियां पालन करते हैं तो आप घर पे फार्म बना रखा है छोटा, या आप कमरे में मुर्गी पालन करते हैं और या आप जो शेड में मुर्गी पालन करते हैं, तो दोनों के लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, तो आप वीडियो को देखते रहिए। तो दोस्तों जैसे कि आप अगर मुर्गी पालन करते हो तो आपका फार्म बड़ा होगा, ठीक है। तो उस फार्म में जैसे ऊपर टिन शेड है तो उस पर आपको सबसे पहले चारा वगैरह डाल देना है, जैसे घास फूस होता है सूखा, वो आपको डालना होगा। जिससे क्या है कि जो ऊपर की जो हीट होती है, वो जो ऊपर आप चादर पे जो चारा डालोगे वो हीट को एब्जॉर्ब कर लेगा, तो नीचे आने नहीं देगा। जैसे आपकी टीन गर्म नहीं होगी तो नीचे गर्मी नहीं आएगी। तो सबसे पहले तरीका ये है, ठीक है। उसके बाद में आप उस पर जो फंवारे होते हैं तो वो भी आप लगा सकते हैं। जैसे कि आप पानी की टंकी सेट पे ऊपर रख के, और जैसे 500 लीटर की टंकी रख लीजिए और उसमें आप फंवारे का जैसे छोटा सेट आता है, जैसे आप देख रहे हो वीडियो में, तो इस तरीके से आप अपने जो शेड है, टेन टेन शेड है, उस पर आप बिछा दीजिए। जैसे कि 10-12 फुट पे आप एक एक फुहारा लगा सकते हैं दूर दूर, ठीक है। तो वो जो गर्मी में आप लगभग 12 बजे के आसपास में फुहारा चला देना है और आप 4-5 बजे तक उनको चला के रखना है, जिससे क्या है कि उनमें जो घास पे पानी आएगा तो वो घास गीला रहेगा और जो ऊपर से जो धूप आएगी तो वो अंदर नहीं जाएगी। तो आपने टीन गर्म नहीं होगी तो अंदर गर्मी नहीं होगी। ज़्यादातर ऊपर से जो हीट आती है उसकी वजह से ही गर्मी अंदर होती है, ठीक है। और उसके बाद में बात कर लेते हैं, जिस तरह पे आप आपका शेड है उसकी जाली लगी हुई है चारों तरफ, तो आपको उनको पूरा बंद करके नहीं रखना है। कुछ किसान होते हैं कि वो गर्मी के टाइम में पर्दे वगैरह नीचे कर देते हैं, वो सोचते हैं कि अंदर गर्म हवा नहीं जाएगी। इससे क्या है कि जो ऊपर की हीट आती है तो वो अंदर ही अंदर एक जगह रहती है और बाहर निकलती नहीं, तो गर्म होके अपनी मुर्गियों को नुकसान पहुंचाती है। तो आपको ऐसा नहीं करना है। जिस तरफ से हवा आ रही है गर्म, उस साइड में आप तिरपाल नहीं लगाना आपको। उस साइड में आपको जैसे जूट की बोरी होती है तो वो आप लटका सकते हैं और उस पर पानी के जैसे आप ऑटोमेटिक पाइप लगा के उसमें आप लगा सकते हैं, या आप उनको बार बार पानी से गीला कर सकते हैं। तो बार बार करोगे आपको थोड़ी दिक्कत होएगी, आप उस पर ऑटोमेटिक पाइप से आप लगा सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद में बात कर लेते हैं कि आप उसके अंदर जैसे आपका फार्म है उसमें आप कूलर भी लगा सकते हैं, आपको सीलिंग फ़ैन नहीं लगाना है। अगर आप सीलिंग फ़ैन लगाते हो तो ऊपर से जो गर्म हवा वो नीचे फेंकता है और जो अमोनिया गैस होती है उनको डायरेक्ट अपनी मुर्गियों की आंखों में फेंकता है, तो इससे अपनी मुर्गियों के अमोनिया की बीमारी हो सकती है। तो आपको सीलिंग फ़ैन नहीं लगाना, या तो आप टेबल फ़ैन लगा सकते हैं या आप उनमें कूलर लगा सकते हैं, ठीक है। और उससे भी अगर आपको नहीं होता है तो आप उसमें फोगर भी लगा सकते हैं, अपने फार्म में फोगर लगा सकते हैं। जो आप ऊपर 500 लीटर की टंकी रखते हैं तो उसमें से डायरेक्ट आप कनेक्शन लेके और जो फोगर है वो अपने फार्म में सेट कर दीजिए और उसमें कनेक्शन कर दोगे तो दोपहर में चलता रहेगा फोगर। तो उससे क्या है कि अंदर नमी बनी रहेगी और जो अंदर का माहौल है वो ठंडा रहेगा, ठीक है।
ये तो हो गई बड़ी फार्म करते हैं उनके लिए। अगर छोटा फार्म करते हैं तो उनमें क्या है कि जैसे आप घर पे छोटा फार्म कर रखे हैं सौ पचास मुर्गियों का, उसमें आप सुबह के समय जैसे कि आठ नौ बजे या दस बजे के आसपास में आप अपने फार्म में पानी का छिड़काव कर सकते हैं। उससे क्या है कि अंदर ठंड हो जाएगी तो मुर्गियों को ठंडी जगह ज़्यादा पसंद है। आप देख सकते हैं कि अपने मुर्गियों के जैसे ड्रिंकर होते हैं उसके आसपास में गर्मियों में मुर्गियां ज़्यादा बैठती है तो उसमें क्या है कि नीचे नमी रहती है और वो उस मिट्टी में बैठ के इंजॉय लेती है दोपहर में, ठीक है। तो आप अपने छोटा फार्म हो तो उसमें आसानी से पानी से छिड़काव करके अपनी मुर्गियों को ठंडक दे सकते हैं, ठीक है किसान भाइयों। अब इसके बाद में बात करते हैं कि मुर्गी को पीने में क्या देना है। जैसे पानी पिलाते हैं तो उसमें क्या देना है जिससे अपनी मुर्गियों की गर्मी से बचती रहे। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि अगर आप अपने फार्म में ड्रिंकर लगा रखें तो फार्म में अगर आपने 10 ड्रिंकर लगा रखे हैं तो गर्मी के टाइम में आपको 5 ड्रिंकर और बढ़ा देना, 15 ड्रिंकर कर देना। इससे क्या है कि सभी मुर्गियों को आसानी से पानी की पूर्ति हो जाए, तो ज़्यादा गर्मी में ज़्यादा पानी पिएगी तो कम उनको गर्मी लगेगी, ठीक है। अगर आप दोस्तों अपनी मुर्गियों को गर्मी से बचाने के लिए अंग्रेजी उपाय करना चाहते हैं तो एक इलेक्ट्रो इंजरी जो दवा आती है वो आपको पोल्ट्री शॉप में मिल जाएगी आसानी से। वो अपनी मुर्गियों को पानी में चला देना है गर्मी में, जैसे कि शाम सुबह आप 12 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक अपनी मुर्गियों को पानी में चला सकते हैं। तो पानी में देने का वो तरीका होता है, एक लीटर पानी में आधा ग्राम में इलेक्ट्रो इंजरी डाल के अपनी मुर्गियों को पिला सकते हैं, ठीक है। ये तो हो गया देसी इंग्लिश इलाज। अब बात करते हैं कि अपने घर पे देसी तरीके से इलाज कैसे करते कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जैसे आप मुर्गियों को पीने का पानी देते हैं तो उसमें आप या तो जैसे नींबू होता है उनका रस निकाल के और अपनी मुर्गियों के जो ड्रिंकर होते हैं उस पर आप पानी में मिक्स करके अपनी मुर्गियों को दे सकते हैं, ठीक है। तो देने का तरीका होता है आप एक लीटर पानी में दो नींबू डाल के अपनी मुर्गियों को पिला सकते हैं। जैसे कि आप पाँच छः ग्राम में अगर नींबू का रस होता है आप एक लीटर पानी में मिक्स करके दे सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में बात कर लेते हैं दूसरा तरीका घर पे अपने देसी तरीके से। तो जैसे कि एक लीटर पानी है तो उसमें आप पाँच ग्राम दही ऐड कर देना है और मिक्स करके अच्छी तरीके से अपनी मुर्गियों के पानी में और उनको पिला सकते हैं। इससे क्या है कि गर्मी से बचने का बहुत ही अच्छा तरीका है। या आप जैसे कि आप घर पे लस्सी बनाते हो या छाछ होती है उनको आप अपने मुर्गियों के ड्रिंकर में डाल के वो भी आप अपनी मुर्गियों को अच्छी तरीके से पिला सकते हैं। इससे भी क्या है कि मुर्गियों की गर्मी दूर होती है। और ये जो आपको देसी तरीका बताया है ये बहुत ही अच्छा तरीका है। अब अगर आप अंग्रेजी उपाय नहीं कर, कर, कर सकते हैं तो ये देसी उपाय अपनी मुर्गियों में ज़रूर करें। चाहे आपके पास बड़ा फार्म हो या चाहे आप घर पे सौ पचास दस बीस मुर्गियाँ रखते हो, उनके लिए बहुत ही अच्छा तरीका है आप अपने मुर्गियों के लिए ऐसी गर्मी से बचाने के लिए, ठीक है दोस्तों।
तो दोस्तों ये थी आज की is video में जानकारी। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, और ज़रूरतमंद दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि अभी गर्मी है तो इस वजह से अपनी मुर्गियों को बचाने के लिए जिस भाई के ये अगर वीडियो काम आए तो बहुत ही अच्छा लगता है। और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में दिए गए बेल आइकन को दबा के ऑल के निशान पर क्लिक करें, जब भी हम वीडियो डालें आप देख पाएंगे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय जवान जय किसान, बाय बाय।